Hello students, today we will discuss PYQs related to mechanical properties of fluids, JEE direct. तो क्वेश्चन नंबर वन आपका क्या है इन PYQs का? A wooden block floating in a bucket of water. एक आपका बकेट ऑफ वाटर है, this is the bucket of water, ठीक है। इसमें एक क्या है, ये वाटर है यहाँ, तो एक वुडन ब्लॉक जो है वो इसमें क्या है, फ्लोट कर रहा है, ठीक है। सच that कि इसका four upon five of its volume is submerged. तो मीन्स इस वुडन ब्लॉक का पोर्शन जो है फोर अपॉन फाइव वो इस पानी के अंदर क्या है, सबमर्ज्ड है। कितना वॉल्यूम, फोर अपॉन फाइव वॉल्यूम जो है इस पानी के अंदर क्या है, सबमर्ज्ड है वाटर के अंदर। When certain amount of an oil is poured, अब हमने क्या किया, इसके ऊपर ऑयल पोर किया, ठीक है। इस बकेट के बीच में क्या किया, ऑयल पोर किया। तो it is found that the block is just under the oil surface with half of its volume. तो अब जब मैंने इसके ऊपर ऑयल, ये मेरा ऑयल आ गया, ठीक है, this is oil, ये क्या है, ऑयल है हमारा। तो इसमें जब मैंने, अ, ये जो, अ, ब्लॉक था, अब ये it is just under the, तो ये सिर्फ ऐसे है, इस तरह से, इस तरह से है कि हाफ ऑफ इट्स पोर्शन जो है, हाफ पोर्शन वो क्या है, ऊपर है, अ, हाफ पोर्शन ऑयल में है और हाफ पोर्शन वाटर में है, क्योंकि ऑयल फ्लोट्स ओवर वाटर, ठीक है, उसकी सरफेस टेंशन कम होती है एज कंपैरिजन टू वाटर। तो क्या है, उन्होंने बोला half of its volume under water and half in oil. तो हाफ वॉल्यूम जो है, ये हाफ वॉल्यूम ऑयल में है we by two, और हाफ वॉल्यूम किस में है, पानी में है we by two. अगर टोटल वॉल्यूम कितनी है ब्लॉक की, वी है। क्लियर हो गया। तो उन्होंने बोला है the density of oil relative to that of water. तो आपको डेंसिटी निकालनी है ऑयल की, तो मीन्स आपको rho naught upon rho W निकालना है। You have to calculate this. तो बेटा इसके लिए आप केस वन ले लीजिए, ठीक है। ये मैंने केस वन ले लिया है। केस वन में क्या है आपका, फ्लोटिंग बॉडी के लिए आप सबको पता है जो अपथ्रस्ट होती है वो weight of the part of object होता है that is submerge in the fluid. जो फ्लूइड के अंदर पार्ट सबमर्ज है ऑब्जेक्ट का, उसके वेट के बराबर होता है जो अपथ्रस्ट लगती है। तो इस केस में, पहले केस में वेट ऑफ ब्लॉक जो होगा, वेट ऑफ ब्लॉक, कौन सा ब्लॉक जिसका वॉल्यूम कितना है, ब्लॉक ऑफ वॉल्यूम we. तो जिस ब्लॉक का वॉल्यूम we है उसका वेट जो होगा बेटा किसके बराबर आ जाएगा, वेट ऑफ वाटर, जो अंदर वाटर क्या हो रहा है, डिस्प्लेस हो रहा है। तो weight of water of volume, तो कितना वॉल्यूम है वेट का, फोर अपॉन फाइव we, ठीक है। तो ये आप यहाँ पे लगा दीजिए फॉर्मूला, तो क्या बन जाएगा, which implies wait किसके बराबर होता है बेटा, mass into acceleration due to gravity, और मास किसके बराबर होती है, वॉल्यूम इंटू डेंसिटी। तो वॉल्यूम इंटू डेंसिटी किसकी है इसकी, ये ब्लॉक की है, बी इंटू जी। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, वॉल्यूम, वॉल्यूम कितना है, four upon five V डेंसिटी कितनी आ जाएगी, वाटर की डेंसिटी आएगी और जी तो जी ही रहेगी। क्लियर हो गया। तो वेयर रो बी आपको पता होना चाहिए डेंसिटी है ब्लॉक की और रो डब्ल्यू क्या है डेंसिटी ऑफ वाटर। तो यहाँ से बेटा आप डेंसिटी निकाल लीजिए, density of block upon density of water is equal to, ये वी वी कैंसिल हो जाएंगे, जी जी कैंसिल हो जाएंगे, तो rho B upon rho W किसके बराबर आ जाएगा आपका फोर अपॉन फाइव। इसको मैंने इक्वेशन वन ले ली। अब आप के सेकेंड लेट कर लीजिए। तो के सेकेंड में क्या है अब आपका, अब आपका ये जो वेट है ब्लॉक का जिसका वॉल्यूम we है, ठीक है, तो वो V B, V volume into rho into density into g, तो ये ब्लॉक का आ गया हमारा, ठीक है। ये किसके बराबर होगा, ये होगा वेट ऑफ ऑयल, ठीक है, weight of oil of volume V by two और weight of water of volume V by two, दोनों का वॉल्यूम we by two है तो ऑयल का वेट प्लस वाटर का वेट दोनों के प्लस के बराबर होगा यहाँ पे। क्लियर हो गया। तो ये किसके बराबर आ जाएगा, या यहाँ डाल दीजिए वॉल्यूम इंटू डेंसिटी, वॉल्यूम कितनी है वी बाई टू, डेंसिटी कितनी है ऑयल की, रो नॉट ले ली मैंने, into g plus V by two, density water की rho W into g. Clear हो गया। तो बेटा यहाँ से देखें वी, वी जो है वो तीनों में है तो कॉमन लेके कैंसिल हो जाएगा, जी भी तीनों में है कॉमन लेके कैंसिल हो जाएगा। क्लियर हो गया। टू उस साइड चला जाएगा तो टू रो बी बन जाएगा, ये is equal to क्या आ जाएगा आपका rho naught plus rho W. Clear. तो रो नॉट से, रो डब्ल्यू से आप क्या कर दीजिए, दोनों साइड डिवाइड कर दीजिए, तो यहाँ पे रो डब्ल्यू आ जाएगा, इधर भी रो डब्ल्यू आ जाएगा और इधर कैंसिल होके क्या बन जाएगा, वन बन जाएगा। ठीक है, तो यहाँ से आप निकाल सकते हैं वैल्यू। यहाँ पे rho naught, rho naught upon rho W की वैल्यू निकालनी है आपको कैलकुलेशन में, तो इसको इधर ही रहने दो, वन उधर जाके माइनस हो जाएगा, तो two rho B upon rho W minus one आ जाएगा ये। क्लियर हो गया। तो यहाँ से डाल दीजिए वैल्यू बेटा, ये आपने निकाली है rho B upon rho W आपने निकाला है फोर अपॉन फाइव, तो ये बन जाएगा two into four upon five minus one, तो ये कितना आ जाएगा eight upon five minus one is equal to three upon five, तो ये आपका आ जाएगा जीरो पॉइंट सिक्स। तो इसका मतलब your A part is the correct option. Second question क्या है बेटा, the ratio of surface tension of mercury and water is given to be seven point five while ratio of their densities. तो सरफेस टेंशन की रेशियो दी गई है। सरफेस टेंशन का मतलब क्या है आपका, आपको यहाँ पे, अ, सरफेस टेंशन, तो हम इसको टेंशन को टी से लिखते हैं, तो मरकरी का हमने एच जी लगा लिया या लेट कर लीजिए। मरकरी की सरफेस टेंशन को बेटा मैंने क्या लेट कर लिया, रो वन लेट कर लिया, सॉरी टेंशन को टी वन लेट कर लिया या टी एच लिख दीजिए मरकरी के लिए। मरकरी का सिंबल क्या होता है, एच जी होता है, टी एच जी। तो, अ, अपॉन क्या दिया है वाटर की, तो टी डब्ल्यू, ये आपको कितनी दी है सेवन पॉइंट फाइव। और डेंसिटीज़ मतलब रो एच जी और रो डब्ल्यू ये आपको कितनी दी है, थर्टीन पॉइंट सिक्स दी है। क्लियर हो गया। Their contact angles with glass are one thirty five and zero degree, तो इनके कॉन्टैक्ट एंगल भी दिए हैं, मीन्स आपको थीटा मरकरी दिया है कितना वन थर्टी फाइव डिग्री और थीटा वाटर कितना दिया है आपको, ज़ीरो डिग्री। क्लियर हो गया। तो यहाँ से आप cos theta H G upon cos theta W निकाल सकते हैं। तो क्या आ जाएगा, cos thirty one thirty five है, सॉरी वन थर्टी फाइव, तो one thirty five degree upon cos zero, cos zero one होता है, वन थर्टी फाइव का वन बाई रूट टू आ जाएगा। ठीक है, उन्होंने बोला it is observe that the mercury gets depressed by an amount H. Mercury जो है ऑब्वियसली वो डिप्रेस करती है, ठीक है, अ, कितने डिप्रेस हो रही है, हाइट एच डिप्रेस हो रही है ना capillary tube of radius R one, while water rises by the same amount, और पानी जो है उतने ही अमाउंट राइज कर रहा है ना कैपिलरी ट्यूब जिसका रेडियस are to है। तो मीन्स हाइट दोनों की क्या है, सेम है। ठीक है, एक डिप्रेशन में सेम है, एक राइज में सेम है। तो हाइट सबको पता है, हाइट निकालने का फॉर्मूला क्या होता है, two T cos theta upon rho g R. Clear. तो इस सिचुएशन में आपका जो हाइट वाटर की है वो हाइट मरकरी के इक्वल दी गई है। तो डाल दीजिए फॉर्मूला। हाइट वाटर की क्या है, वाटर की हाइट में क्या आएगा, टू, टू टी वाटर आएगा इंटू कॉस थीटा डब्ल्यू आएगा अपॉन रो डब्ल्यू आएगा, ठीक है, जी तो जी ही रहेगी और आर का आर डब्ल्यू आएगा, इज इक्वल टू क्या आ जाएगा यहाँ पे, two T H G cos theta H G upon rho H G, G G ही रहेगा और आर एच जी। क्लियर हो गया। तो बेटा यहाँ पे आपको रेडियस, अगर आप ध्यान से देखें तो आप इधर एच रेडियस जो है वाटर की, इसकी जगह पे आप क्या लिख सकते हैं, आर वन लिख सकते हैं, क्योंकि आपको सॉरी are to लिख सकते हैं, क्योंकि वाटर की रेडियस जो है कैपिलरी ट्यूब की वो are to दी गई है। तो यहाँ पे are to आ जाएगा और इधर आप आज मरकरी के केस में आर वन लिख सकते हैं। क्लियर हो गया। जी जी क्या हो जाएंगे आपके, कैंसिल आउट हो जाएंगे। क्लियर हो गया। तो यहाँ से आप कैलकुलेट करिए, टू और टू भी कैंसिल आउट हो जाएंगे। ठीक है, तो यहाँ से आपकी क्या वैल्यू आ जाएगी, आपको क्या निकालना है यहाँ पे, रेशियो निकालनी है R one by R two. तो आर वन को दूसरी साइड ले जाओ तो R one upon R two किसके बराबर आ जाएगी मेरी, T H G cos theta H G, और यहाँ से क्या चला जाएगा, रो डब्ल्यू ऊपर चला जाएगा अपॉन टी डब्ल्यू नीचे आ जाएगा, कॉस थीटा डब्ल्यू भी नीचे आ जाएगा, और यहाँ से क्या है, रो एच जी ऑलरेडी नीचे था तो रो एच जी ऑलरेडी नीचे है। ठीक है बेटा, अब आपको इसकी वैल्यू दी गई है, कितनी दी है, seven point five. Cos theta H G upon cos theta W की वैल्यू भी आपने निकाल ली, कितनी आई, one by root two into rho W upon rho H G की वैल्यू भी दी है आपको, thirteen point six H G upon W है तो ये वन अपॉन हो जाएगा थर्टीन पॉइंट सिक्स। तो बेटा जब आप इस पूरे को कैलकुलेट करेंगे तो your answer comes out to be something like zero point four आएगा ये, तो जो कि हमारा टू अपॉन फाइव के बराबर होता है। तो two upon five means your C part is the correct option.
नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? A submarine experience pressure of एक सबमरीन है, उसका प्रेशर जो है वो इतना है at a depth of D one in the sea. तो ये कोई सी है आपका, ठीक है, सी के अंदर सबमरीन है यहाँ पे, तो डेप्थ कितनी है, ये डी वन है। तो डी वन डेप्थ पे जो प्रेशर दिया गया है आपका, ठीक है, इनिशियल प्रेशर लगा लीजिए आपको यहाँ, वो कितना दिया गया है, वो आपको 5.05 into ten raise to power six pascal दिया गया है। अब सबमरीन की हाइट जो है जब डी टू हो जाती है तो ठीक है, तो उसका प्रेशर जो है वो कितना हो गया, it experiences pressure 8.08, ये फाइनल प्रेशर आ गया, is equal to into ten raise to power six pascal. तो ये डी टू हाइट पे है, तो उन्होंने बोला D two minus D one is approximately equal to, आपको D two minus D one की वैल्यू निकालनी है। तो बेटा आप सबको पता है जो इनिशियल प्रेशर होगा वो किसके बराबर होगा, atmospheric pressure plus H rho g. Clear? तो एच की जगह पे यहाँ पे क्या है, डी वन, तो एच की जगह पे हम क्या ले लेंगे, D one rho g. Clear हो गया। ऐसे ही और ये आपको दिया गया है, पी आई आपको दिया गया है, इनिशियल प्रेशर, एटमॉस्फेरिक प्रेशर आप सबको पता है कितना होता है। क्लियर? तो आप यहाँ से वैल्यू निकाल सकते हैं। ये आपको कितना दिया गया है, यहाँ से ये आपको दिया गया है, पी आई कितना दिया गया है, five point zero five into ten raise to power six. ऐसे ही बेटा आपको पी फाइनल कितना दिया, किस, किसके बराबर आ जाएगा, पी एटमॉस्फेरिक प्रेशर प्लस अब हाइट कितनी है, डी टू है, डी टू रो जी, और ये आपको दिया गया है eight point zero eight into ten raise to power six pascal. तो P two minus P one means आपको P final minus P initial निकालना है। माइनस कर दीजिए, जब माइनस करेंगे तो क्या होगा बेटा, ये ये कैंसिल आउट हो जाएंगे, D two minus D one आ जाएगा इंटू रो जी, और जब इसको इसमें से 8.08 को 5.035 से माइनस करेंगे तो बन जाएगा 3.03 into ten raise to power six common लेके। तो आपको निकालना क्या है, D two minus D one निकालना है। तो बेटा D two minus D one is equal to three point zero three into ten raise to power six upon rho g, नीचे डिवाइड में हो जाएगा। क्लियर? तो डाल दीजिए value three point zero three into ten raise to power six upon rho कितना दिया है बेटा आपको, डेंसिटी दी है ten raise to power three, तो यहाँ पे टेन रेज टू पावर क्या आ जाएगी, थ्री आ जाएगी, into ten raise to power three आ गई ये, इंटू आपको क्या दिया गया है, एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी आपको टेन दी गई है, तो इंटू टेन आ गया। क्लियर हो गया। तो ये कितनी बन गई, टेन की पावर फोर बन गई, फोर और सिक्स टू कैंसिल हो जाएंगे, टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये कुछ थ्री हंड्रेड थ्री मीटर के आएगा, which is approximately equal to, अगर यहाँ पे ऑप्शन कोई नहीं है तो थ्री हंड्रेड के आसपास है तो हम इसको थ्री हंड्रेड मीटर ले सकते हैं। क्लियर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है बेटा, a cubical block of side 0.5 metre floats on water with 30% of its volume under, under water. तो ये आपका ये है अंदर वाटर है, इसका 30% वॉल्यूम जो है इस क्यूबिकल ब्लॉक का 30% वॉल्यूम जो है वो पानी के अंदर है। क्लियर हो गया, ये पानी है। तो इसकी साइड, क्यूबिकल ब्लॉक की साइड, ये पूरी साइड कितनी है, 0.5 मीटर की बताई गई है।
Clear? What is the maximum weight that can be put on the block? इस ब्लॉक के ऊपर हम कितना मैक्सिमम वेट डालें without fully submerging it under water, ताकि ये पूरा का पूरा अंदर सबमर्ज ना करे। क्लियर हो गया? तो बेटा आप सबको पता है, आर्किमिडीज प्रिंसिपल सबने पढ़ा है कि जो वेट ऑफ ब्लॉक होता है वो इक्वल होता है वेट ऑफ डिस्प्लेस्ड वाटर। तो वेट ऑफ ब्लॉक जो होता है वो किसके इक्वल होता है? वेट ऑफ ब्लॉक जो होता है वो इक्वल होता है वेट ऑफ डिस्प्लेस्ड वाटर। जितना पानी डिस्प्लेस किया गया है उसी के बराबर होता है। ठीक है, तो यहाँ पे वेट लगा लीजिए, वेट किसके बराबर होता है? M G mass into acceleration due to gravity, और मास होता है वॉल्यूम इंटू डेंसिटी। तो वॉल्यूम मैंने यहाँ पे वी ले ली, डेंसिटी रो बी ब्लॉक थी तो बी ले ली, G is equal to weight of displaced water. तो बेटा पानी कितना डिस्प्लेस हुआ है? Thirty percent of its volume, तो थर्टी परसेंट ऑफ वी हुआ है। ठीक है, इंटू रो, रो किसका आएगा यहाँ पे? वाटर का, इंटू जी। क्लियर हो गया? तो यहाँ से आप निकाल सकते हैं जी जी क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा, थर्टी परसेंट है ये, तो thirty percent means three upon hundred, thirty upon hundred, तो ये zero point three, V V भी कैंसिल हो जाएगा, तो ये बन जाएगा हमारा ज़ीरो पॉइंट थ्री। तो रो बी जो है आपकी zero point three rho W आ गई। क्लियर हो गया? तो अब उन्होंने बोला कितना हम वेट डालें, मैंने बोला इसके ऊपर मैंने एम वेट डाला, तो मैंने एम वेट डाला, एम मास रखा किसके ऊपर, वेट डाला इस ब्लॉक के ऊपर, तो so that it, uh, it is, uh, just keep the, ताकि ये क्यूब सिर्फ किसके अंदर, इस पानी के अंदर जस्ट टच ऐसे कर रहा है ये। क्लियर हो गया? ये फुल्ली सबमर्ज नहीं है, सिर्फ ये क्या है, ये just keep the cube fully immersed in water. Clear? तो ये हमने इसके ऊपर कितना मास रखा है, एम रखा है, थोड़ा सा मास इसका ये बाहर है। क्लियर हो गया? तो ये हंड्रेड परसेंट है। ठीक है, इसके ऊपर इतना मास रखा, तो अब हंड्रेड परसेंट वॉल्यूम इसका अंदर चला गया है। क्लियर? तो अब आपका दोबारा वो लग जाएगा फॉर्मूला, क्या आ जाएगा अब आपका वेट ऑफ, फिर से आर्किमिडीज प्रिंसिपल लगाएंगे, वेट ऑफ वाटर डिस्प्लेस जो होगा वो किसके बराबर होगा, कितना पानी डिस्प्लेस हो रहा है अब, वेट ऑफ वाटर डिस्प्लेस्ड, तो कितना डिस्प्लेस होगा पानी, जितना वेट किसका होगा, ब्लॉक का, वेट ऑफ ब्लॉक प्लस जितना हमने मास रखा उसका वेट भी होगा, तो weight of mass M. Clear हो गया? इतना ही पानी डिस्प्लेस होगा। वह ये पहले केस में सिर्फ ब्लॉक था, तो वेट ऑफ ब्लॉक हमने वेट ऑफ डिस्प्लेस वाटर के लिए ले लिया। अब वेट पानी कितना डिस्प्लेस हो रहा है, जितना वेट ब्लॉक का है plus weight of mass M भी है। क्लियर हो गया? तो वेट ऑफ वाटर डिस्प्लेस क्या होता है, volume into rho W into G is equal to weight of block कितना है बेटा, पूरा वॉल्यूम है वी है, अब rho B into G plus weight of mass M, तो मास का एम जी। क्लियर? तो बेटा यहाँ से आप निकाल लीजिए, इसको इस साइड ले आएंगे तो ये we common ले लिया मैंने, तो rho W minus rho B आ गया into G is equal to ये किसके बराबर आ गया, एम जी के, एम जी जी कैंसिल हो जाएंगे, तो your M is equal to किसके बराबर आ जाएगा, we into ठीक है, ये वी है ना, V into rho W minus rho B, clear. अब वी वॉल्यूम किसके बराबर होती है बेटा, आप यहाँ से ये भी निकाल सकते हैं, रो बी, रो बी की वैल्यू डाल दीजिए, ये किसके बराबर आ जाएगा, V into rho W minus rho B कितना है, zero point three rho W. तो एक में से ज़ीरो पॉइंट थ्री निकालें तो ये कितना बचता है आपका, zero point seven rho W. Clear हो गया। अब आप सबको पता है कि जो, अ, आपका, अ, वॉल्यूम होती है, क्यूब है तो वॉल्यूम किसके बराबर आ जाएगी, साइड क्यूब, और साइड आपको दी है कितनी, ज़ीरो पॉइंट फाइव मीटर की क्यूब, तो ये कितनी, ये आ जाएगी आपकी, ठीक है, मीटर क्यूब आ जाएगी वॉल्यूम आपकी। और rho W density of water कितनी दी है, ten raised to power three K G per metre cube. Clear. तो ये आपको गिवन है, आप ये सारी वैल्यूज़ इधर डाल दीजिए, तो देयरफॉर आपका एम कितना आ जाएगा, therefore M is equal to V की जगह पे आएगा ज़ीरो पॉइंट फाइव का whole cube into zero point seven already था, रो डब्ल्यू कितनी है टेन की पावर थ्री। जब आप इस पूरे को कैलकुलेट करेंगे तो your mass comes out to be eighty seven point five K G. तो eighty seven point five K G means C part is the correct option. Next question क्या है बेटा, water from a tap emerges vertically downwards with an initial speed of one metre per second. तो एक वाटर है जो टैप से इमर्ज कर रहा है, इस तरह की कुछ डायग्राम होगी। ये हमारा टैप आ गया, ठीक है, इस तरह से टैप होगा, ये, ये हमारा टैप आ गया, ठीक है। तो यहाँ से उन्होंने बोला water from a tap emerges vertically downward, नीचे की तरफ पानी आ रहा है इस टैप से, नीचे की तरफ क्या है, पानी आ रहा है downward with an initial speed of one metre per second. कितनी स्पीड से वॉल्यूम, अ, अ, पानी आ रहा है, one metre per second. The cross sectional area of the tap is ten raise to power minus four. तो यहाँ का क्रॉस सेक्शनल एरिया कितना है, ten raise to power minus four. तो मैंने लेट कर लिया ये this is A one V one initial है। The, uh, assume that the pressure is constant throughout the stream of water, pressure same है, and that of flow, flow कैसे है हमारा streamlined है। The cross sectional area of the stream zero point five meter below the tap would be, तो आपको क्रॉस सेक्शनल एरिया निकालना है। बेटा पानी जब आएगा तो ऑब्वियसली पानी की जो यहाँ पे पहले ज़्यादा होगा, फिर नीचे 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 नीचे, ये इस तरह से शेप लेगा, इस तरह से। क्लियर। तो यहाँ पे पानी, यहाँ पे एरिया क्या होगा, कम होगा। तो ये ए टू है, वेलोसिटी क्या होगी यहाँ पे ज़्यादा होगी। कितनी नीचे आ रहा है ये, ज़ीरो पॉइंट वन फाइव मीटर नीचे जब आया तो यहाँ पे आपने एरिया निकालना, means you have to calculate A two.
ठीक है, तो आप सबने पढ़ा है इक्वेशन ऑफ कंटिन्यूटी कि एरिया जो होता है it is inversely proportional to velocity. अगर वेलोसिटी ज़्यादा है तो एरिया कम होगा, एरिया कम है तो वेलोसिटी ज़्यादा होगी। तो ऑब्वियसली ऊपर एरिया ज़्यादा है वेलोसिटी कम है, नीचे एरिया कम है तो वेलोसिटी क्या होगी, ज़्यादा होगी। क्लियर हो गया। तो इंक्रीज इन, ये आपको पता चल गया। यहाँ पे आपको गिवन क्या है, अब आपको हाइट एच दी है, कितनी दी है हाइट आपको, 0.15 मीटर हाइट दी है, और एरिया आपको दिया है, आपको कितना दिया है, ten raise to minus four metre square दिया है। तो इनिशियल स्पीड आपको वी कितनी दी है, 1 मीटर पर सेकेंड, ठीक है। तो वाटर जो वेलोसिटी होगी वाटर की stream below height H, H height below जो स्ट्रीम होगी बेटा, उसमें आप फॉर्मूला लगा सकते हैं V square minus U square is equal to two G H. तो we initial, ठीक है, तो आपका यहाँ से फॉर्मूला लगाएंगे तो आपका जो है, अगर मैं we one या we to की टर्म्स में लेट कर लूँ तो ये आ जाएगा V two square minus V, V one square, है ना। तो we to square किसके बराबर आ जाएगा बेटा आपका, U square, U square means V one square plus two G H, और we to किसके बराबर आ जाएगा, under root V one square. Clear हो गया। तो हमारा we to किसके बराबर आ गया, ये we one है तो किसके बराबर आ गया हमारा V two, under root V one square plus two G H. Clear हो गया। वैल्यू डाल दीजिए, we one one ही है प्लस टू जी कितनी है हमारी, टेन लेनी है हमने यहाँ पे, और एच कितना दिया है, ज़ीरो पॉइंट वन फाइव दिया है। तो जब आप इस पूरे को कैलकुलेट करेंगे ये अंडर रूट फोर बनेगा, means two metre per second. तो आपकी जो स्पीड है वो कितनी आ गई, टू मीटर पर सेकेंड आ गई, per second sorry this is per second, ठीक है। तो मीटर पर सेकेंड आपकी स्पीड आ गई। तो इक्वेशन ऑफ कंटिन्यूटी लगा लीजिए। इक्वेशन ऑफ कंटिन्यूटी क्या बोलती है, A one V one is equal to A two V two, ठीक है। तो आपको ए टू निकालना है, तो ए टू किसके बराबर आ जाएगा, A one V one upon V two. तो ए वन कितना दिया है आपको, ten raise to minus four, V one आपका वन है और we to आपने टू निकाल ली। तो जब आप इसको कैलकुलेट करेंगे तो ये आ जाएगा वन बाई टू को ज़ीरो पॉइंट फाइव बन जाएगा into ten raise to minus four. तो अगर मैं इसको फाइव की टर्म्स में लिखूँ तो एक पॉइंट आगे शिफ्ट करेंगे तो ऊपर एक पॉइंट माइनस फाइव बन जाएगा मीटर स्क्वायर। तो इसका मतलब five into ten raise to power minus five metre square. Fourth part is the correct option. Next question क्या है बेटा, six question, a solid sphere of radius, आपके पास एक सॉलिड स्फीयर है जिसका रेडियस are है, acquires the terminal velocity V one when falling due to gravity, जब ग्रेविटी की तरफ से वो फॉल कर रहा है through a viscous fluid having a coefficient of viscosity eta, ठीक है। तो ऑब्वियसली आप सबने टर्मिनल वेलोसिटी की एक्सप्रेशन पढ़ी है, वी टी किसके बराबर होती है, two upon nine R square upon eta rho naught, या आप लिख सकते हैं rho naught mean density of falling sphere, ठीक है, ये सफेयर की डेंसिटी है, ठीक है, sphere minus density of fluid, तो डेंसिटी ऑफ फ्लूइड को मैंने ऐसे लिख दिया रो एफ इंटू जी, ठीक है। अब क्या है, उन्होंने क्या बोला यहाँ पे, यहाँ से क्लियर हो रहा है कि जो आपकी टर्मिनल वेलोसिटी होती है वो आर स्क्वायर के रेडियस के क्या होती है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। क्लियर हो गया।
अब उन्होंने बोला when sphere is broken into twenty seven identical solid spheres, तो if each of these spheres acquires the terminal velocity v two, पहले वेलोसिटी we one थी, अब कितनी वेलोसिटी है we to है, when falling through the same fluid the ratio of v one upon v two आपको निकालनी है। क्लियर हो गया। सफेयर को ट्वेंटी सेवन इक्वल पार्ट्स में, तो बेटा ऑब्वियसली जो वॉल्यूम होगा सफेयर का of radius r, volume of sphere of radius r वो इक्वल होगा आपका twenty seven into volume of sphere of radius small r, ठीक है। तो ये बन जाएगा four upon three pi capital R cube is equal to twenty seven into four upon three pi small r cube. तो बेटा यहाँ से four pi, four upon three, four upon three pi cancel हो जाएगा, तो यहाँ से आप कैपिटल आर निकाल सकते हैं, वो कितनी आ जाएगी, थ्री आर, ठीक है। ट्वेंटी सेवन का क्यूब थ्री होता है, आर का क्यूब are, तो स्मॉल are कितना आ गया आपका आर बाई थ्री। तो ये रेडियस आ गई स्मॉल की। क्लियर हो गया। उन्होंने क्या बोला आपको V one upon V two निकालनी है। तो बेटा अभी हमने पढ़ा वेलोसिटी जो होती है वो रेडियस के स्क्वायर के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, तो देयरफॉर हमारा इक्वेशन वन के अकॉर्डिंग हमारा V one upon V two किसके बराबर आ जाएगा, आर वन का स्क्वायर या आर का स्क्वायर, रेडियस are है, अपॉन स्मॉल are का स्क्वायर। क्लियर हो गया। कैपिटल आर का स्क्वायर अपॉन स्मॉल are का स्क्वायर। तो जबकि कैपिटल आर का स्क्वायर तो ऐसे ही रखेंगे, स्मॉल are का स्क्वायर are हमने निकाली एक small r, r by three होती है, तो ये बन जाएगा आर स्क्वायर अपॉन सिक्स। तो आर स्क्वायर आर स्क्वायर क्या, सॉरी थ्री थ्री या नाइन, ठीक है। तो r square r square cancel हो जाएंगे, नाइन ऊपर चला जाएगा, तो रेशियो कितनी आ गई आपकी nine, means A part is the correct option. Next last question क्या है बेटा, water flows into a large tank with flat bottom at the rate of ten raise to minus four metre cube per second. Water जो है एक लार्ज टैंक से फ्लो कर रहा है विद फ्लैट बॉटम, बॉटम कैसा है उसका, फ्लैट है, और कितने टैंक से रेट कितना है, ten raise to minus four, means this is rate of flow, ठीक है। तो आप सबने पढ़ा है जो रेट ऑफ फ्लो होता है, rate of flow velocity upon time जिसको हम बोलते हैं, वो किसके बराबर होता है, एरिया इंटू वेलोसिटी के बराबर होता है, ठीक है। तो उन्होंने बोला लेवल जो है वाटर का टैंक में वो कांस्टेंट है विद टाइम के साथ, वो चेंज नहीं हो रहा, तो जितना वाटर फ्लो करेगा, इन फ्लो होगा वाटर का, इन फ्लो रेट वो इक्वल हो जाएगा आउट फ्लो रेट के, आउटफ्लो रेट ऑफ वाटर, जितना वाटर एंटर करेगा उतना ही बाहर निकलेगा। क्लियर हो गया, ठीक है। और ये जो आपका होता है इसका मतलब ten raise to minus four metre cube per second है ये, तो ये किसके बराबर होता है, रेट ऑफ फ्लो मैंने आपको पहले भी बताया था, we upon T किसके बराबर होता है, ए वी के, इक्वेशन ऑफ कंटिन्यूटी है ये, ठीक है। तो ये किसके बराबर आ जाएगा आपका, area, area into velocity of outflow, area into velocity of outflow.
इनफ्लो तो ये आ गया, क्लियर। तो यहाँ से निकाल लीजिए आप बेटा कितना आ जाएगा ये, which implies ten raise to minus four is equal to area कितना दिया आपको, वन सेंटीमीटर स्क्वायर, तो one centimetre square means ten raise to minus four metre square into velocity of outflow. बेटा आउटफ्लो वेलोसिटी कितनी होगी आपकी, वो आपको पता है कि उन्होंने बोला कैसे फ्लो कर रहा है वो, स्टेडी, uh, क्या बोला है, if the height of water in the tank remain steady then this height is, तो you have to calculate height here. तो बेटा वेलोसिटी निकालना आपको पहले क्वेश्चन में भी सिखाया हमने, फ्री फॉल की वेलोसिटी कितनी होती है आपकी, under root two G H, clear. तो यहाँ से अब आपने एच निकालनी है, हाइट निकालनी है, तो क्या हो जाएगा, ये कैंसिल हो जाएंगे, वन आ जाएगा, स्क्वेयरिंग कर दीजिए both side, two G H is equal to one, तो एच किसके बराबर आ जाएगा, one upon two G is equal to one upon two G कितनी बोली है उन्होंने, आ, ले लीजिए आप नाइन पॉइंट एट ले लीजिए, ठीक है। तो जब आप इसको कैलकुलेट करेंगे तो ये आपका कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा कुछ आपका वन फाइव पॉइंट वन सेंटीमीटर में, क्योंकि सेंटीमीटर में बोला है तो फाइव पॉइंट वन सेंटीमीटर। ऐसे आपका कितना आएगा ये H is equal to one upon ये बन जाएगा नाइनटीन पॉइंट सिक्स मीटर। तो सेंटीमीटर में कन्वर्ट करना होगा तो हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर दीजिए, तो ये सेंटीमीटर आ जाएगा। जब इसको कैलकुलेट करेंगे तो your answer comes out to be five point one centimetre. Clear हो गया। इसका मतलब आपका ये जो क्वेश्चन है इसका C part is the correct option.